नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका टेक गाइड हिंदी चैनल पर और आज हम इस वीडियो पर करेंगे कैनन 1390 DSLR का अन्बॉक्सिंग वीडियो तो आप देख सकते हैं यह आपरे कैनन 1390 DSLR का बॉक्स एक कैमेरा दो मोडले के साथ आता है एक 18-55mm kit lens के साथ और तूसरा दो lens के साथ 18-55mm और 55-250mm telephoto zoom lens के साथ तो आप बॉक्स कर फॉर्ट साइड देख सकते हैं यहाँ पर कुछ डेटेल्स मेंसिंट किया गया है कैमेरा के बारे में और इस कैमेरा में 18MP CMOS Sensor इसका ISO 6400 यह FULL HD recording करता है 30 एपस पर और 3 प्रेंस पर से जो कि फ्री नहीं है उस आपको अर्ग से खरीदना पड़ेगा से तो बॉक्स के इस साइड पर के इस कैमेरा के प्राइस में संग किया गया है जो कि है 29,900 रुपीस पर दोस्तों यह आप काफी कम रुपे में खरी सकते हो फ्लिक कार्ट या Amazon या कोई online वेश साइड में यह आप करी सकते हो तो चलिए बॉक्स जल्दी से ओपन कर लेते हैं आपको दिखा दे क्या है इसके अंदर तो दोस्तों देख सकते हैं यह पर ऊपर कुछ कैमेरा का यूजर मनियल कुछ बेसिक इंस्टरक्षिन मेलिवन दिया गया है और यह है इसका कास्टमर डिलेटेट कु पर देखेंगे तो काफिय रही होगा तो सारे चीज पर साइद पर रहा है आपको में चीजें दिखाता हूँ तो दोस्तों आप देख सेकते हैं यहां पर बॉक्स पर क्या कुछ है अंदर बॉक्स के सबसे उपर है एक 16GB लेक्सर का SD Card जो की 45 MPs इसका Speed है यह Full HD recording करने करें के काफी अच्छा होगा तो इसके मैं अच्छा दिखता है और इसको मैं साइट पर रखता हूँ और दिखाद आपको और यह है इसका charging cable नॉर्मिल चार्जिन के विर और यह है इसका USB mini cable और यह है इसका battery तो बैटरी को मैं आपको करीब से दिखाता हूँ और इसका capacity और कुछ details में आपको दिखाता हूँ करीब से तो आप देख सकते हैं इस बैटरी का क्यापसिट है 860 एमेज जो कि कैनोन गारेंटी देता है फाइफ हंड़ेड शॉट्स तर जो कि आइधिंग अच्छा होगा और इसका चाल चाल भी दिया गया है जो कि ऐसा दिता है यह पर आपको बैटी डालना पड़ेगा जब है आप बैट्री डालेंगे तो यहां पर छार्जिंग डिन होंगा और फूल बात पर ऐंडिकेटर नवागा और यहां पर जो एक लेंस दिया गया है और जी कामरा पॉड़ी तो मैं पहले आपको लेंस दिखा देता हूँ तब देख सकते हैं यहां पर इसका 18-55 वूसर पा तो इसको में साइट पर रखता हूं और दिखाता हूं आपका कामेरा बॉडी ता आप देख सहकता है यह दिखता है यह त्री इंच नॉन टस्कीन और फिक्ट इन डिस्प्लेई और इसका जो ग्रीफ है काफी अच्छा है यह फर ग्रीफ दिया गया इसका जो प्लास्टिक कॉलिटी दिया गया है वह भी काफी अच्छा है और यह व्यूफाइंडर है तो चलिए जल्दी से लेंस अटास्ट कर लेते हैं तो लेंस को माउंट करने के लिए आपको पहले कैप खोलना पड़ेगा ता आप कैप खोलने के बाद यह आपका जो लें दोटसे मैच कराना पड़ेगा ताथि customerTHA यहां पर है दोट यह वाइड ऑड़ और सिमेच कर Ánा पड़ेगा ऐसे मैँस कराता यह और इसको राइट साइट पर कुमाईं तो यह लोग हो जाएगा तो इस camera को ओन करने से पहले मैं इस camera की physical तो इस पर 18 MP, APSSI, CMOS sensor है और फूल HD सूट कर लेता है 30 seconds में और इसका मैक्सिमुम आयों सो है 12800 और इसका जो इमिंज पोसिंग इंजिन है ओगे वह है डिजिट 4 Plus जो कि एक अप्गेड इसन है ओल्डर जो 1290 का मॉडल उससे अप्ग्रेड किया गया है तो आप इसके कैमेर के बचुब फ्रॉंट साइट आप देख सकता है फ्रॉंट मेर फ्रॉंट पर ये ये 3-inch TFT स्क्रीन दिया गया है जो की नान तर्श स्क्रीन फिक स्क्रीन है और सार जो बटन आप देख सकते हैं इस सारे राइट साइट पर तो एक राइट अहक। झीज बटन तो एक राइट हटेंड यूसर के काफ़ी अच्छा लिए और इस होगा तो यह है इसका फिजिकल ओवर्प्यू यह कामेरा इस पर डिजिट फोर प्लस इमेज़ पूसे इन है जो की काफी अच्छा होगा तो सबसे पहले इसका बैटरी और स्टी कार्ट लगाते हैं और इसका कैमेरा को अन कर लेते हैं तो बैटरी अन लगाने के लिए आपको इस बैटरी को यहां पर ऐसे पूल करना पड़ेगा फूसरि पूस करना पड़ेगा यहां अबर तो बैटरी अपने आप लॉप होचाएका और उसके ढ़ देशने मेम». सलदी पूस्ट कीजिए मेमरी कारड भी यहां पर लॉख होचा और यह अभी viewfinder mode में है तो आपको एक में important बात बताना चाहता हूं यह जो viewfinder है इस camera का only picture का 95% area cover करता है 100% area cover नहीं करता तो फोटो किसने से पहले यह ज्यान में रख सकते हैं और इस पर जो built-in Wi-Fi है उसका setup भी मैं आपको दिखाता हूं तो यह menu में जाए है यहां पर आपको जो options मिलेगा तो यह एक जो corner में इंट में जो option है Wi-Fi only इसको on कर सकते है आउप कर सकते है ऐसे तो यह है इसका settings पगेरा यह है video recording mode इसका इसका screen mode है और वीडियो टेक्निक शट करने के लिए जो mode dial है मैं यह आपर focus कर लेता हूं तो mode dial पर एक तम इंट पर जाना पड़ेगा यह है इसका video recording mode तो यह सारे modes है तो मुझे उम्मीद यह unboxing video आपको पसंद आया होगा तो अगर आपको इस camera के बारे में कुछ भी questions inquiries है तो please comment box पर comment कीजिए मैं जरूर answer दूँगा और इस video के देहिने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और please subscribe करिए मेरे चैनलन को थैंक यू झालन को यू